A2B2study की YouTube चैनल पर मैं रंजीत केसरी आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों आज की क्लास होने वाली है ग्रुप ए के बच्चों के लिए, जिसमें हम आपको फिजिक्स और केमिस्ट्री के टॉप 50 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को सॉल्व करने वाले हैं, जो कि प्रीवियस ईयर में बार बार पूछे गए हैं, रिपीट हो चुके हैं। अगर आप आज की ये पूरी क्लास ले लेते हैं तो इन 50 क्वेश्चन में से 20 से भी अधिक क्वेश्चन आपके एग्जाम में सेम टू सेम छपते हुए देखने को मिलने वाले हैं। आपको बता दें कि इससे पहले ग्रुप ए के बच्चों के लिए हमने 4 प्रीवियस ईयर के मॉडल पेपर आपको चैनल पर अपलोड कर दिया है। अगर आपने उन वीडियोज़ को नहीं देखा है तो ज़रूर देखिए। उस वीडियो पर आपको 50,000 से भी अधिक व्यूज़ मिल जाएंगे, जिस पर बच्चों ने काफ़ी ज़्यादा पसंद किया उनको है। तो उन वीडियोज़ को अगर देखना चाहते हैं तो चैनल पर विजिट करिए। प्लेलिस्ट के सेक्शन में जाने पर आपको हर एक वीडियो सेक्शन वाइज मिल जाएंगी। अगर आप इस क्लास को ले रहे हैं तो आपको किसी भी अन्य चैनल से किसी भी पेड कोर्स लेने की आवश्यकता बिल्कुल भी नहीं है। अगर आप इस 30 क्लासेस को जो हम आपको देने वाले हैं, अगर आप इस 30 क्लासेस को अपने एग्ज़ाम से पहले ले लेते हैं तो आप 100% गवर्नमेंट कॉलेज में एडमिशन ले पाएंगे। आपको किसी भी कोर्स लेने की आवश्यकता नहीं होगी। दोस्तों क्लास स्टार्ट करने से पहले आपको बता दें, आप अगर आपने अभी तक हमारी Telegram चैनल को ज्वाइन नहीं किया है, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, अवश्य रूप से ज्वाइन कर लें, क्योंकि वहाँ पर आपको हम डेली लाइव टेस्ट कराते हैं, क्विज कराते हैं, जिसको दे करके आप अपनी परफॉर्मेंस को चेक कर सकते हैं कि आपकी प्रिपरेशन कितनी तक हो चुकी है। चलिए आप क्लास को स्टार्ट करते हैं। आज की जो क्लास है उसका पहला प्रश्न आपकी मोबाइल स्क्रीन पर आ चुका है। पूछा गया था कि 0 डिग्री सेंटीग्रेड पर एक ग्लास का पानी बर्फ़ में नहीं बदलता। 0 डिग्री सेंटीग्रेड पर एक पानी है, एक गिलास पानी आपने लिया हुआ है, वो पानी बर्फ़ में नहीं जम रहा है। आप जानते हैं कि जैसे ही आप टेम्परेचर को कम करते हैं, यानी टेम्परेचर जो है 37 डिग्री सेंटीग्रेड जो है शरीर का सामान्य ताप होता है, यानी हमारा आपका जो टेम्परेचर है शरीर का वो अगर 37 डिग्री सेंटीग्रेड है तो वो बिल्कुल सामान्य होता है। वही अगर ये 38 डिग्री हो गया तो आपको फीवर जैसी समस्या आने लगती है। लेकिन अगर हम बात करें बर्फ़ की, तो बर्फ़ जो है अगर हम किसी टेम्परेचर को 0 डिग्री तक ले जाते हैं या फिर माइनस में ले आते हैं तो वो बर्फ़ के रूप में जमने लगता है। लेकिन यहाँ पे पूछा गया है कि 0 डिग्री सेंटीग्रेड लाने पर भी तापमान जो है, गिलास का जो पानी है ना, वो बर्फ़ बदल ही नहीं रहा है, वो बर्फ़ नहीं बन रहा है। तो ऐसा कारण इसलिए हो रहा है क्योंकि ग्लास के पानी को जमने के लिए उसमें से कुछ मात्रा में उष्मा निकाल देनी आवश्यक है, और ऐसा नहीं होता है। यही कारण है कि बर्फ़ जो है नहीं बनता है वो पानी। ठीक है, यहाँ पे सी ऑप्शन इस क्वेश्चन का बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। एग्जाम्पल के तौर पर समझिए, जैसे आपने एक गिलास पानी लिखा है, ठीक है, अब ये पानी है कि पानी अवस्था में क्यों है? क्योंकि इसका टेम्परेचर जो है वो बर्फ़ की अपेक्षा उच्च होगा, यानी पानी में कुछ न कुछ तो टेम्परेचर जरूर होगा। अगर इसका टेम्परेचर 0 डिग्री सेंटीग्रेड होता तो ये तो बर्फ़ ही होता, ये पानी होता ही नहीं। तो इसमें से अगर हम उष्मा को निकालेंगे यानी हीट को निकालेंगे तो ये ठंडा होगा और बर्फ़ जम जाएगा। तो हीट को निकालने की आवश्यकता होती है। उम्मीद है आपको ये क्वेश्चन क्लियर हो गया होगा।
दोस्तों अगला जो मैं आपको क्वेश्चन कराने वाला हूँ, इस क्वेश्चन को बिल्कुल नोट कर लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए और अगर पेन और कॉपी लेकर बैठे हैं तो ये एग्जाम में क्वेश्चन 110% छपने वाला है, यानी ये प्रश्न जो है कंफर्म आएगा, आप इसको मान कर चलिए, ठीक है। क्वेश्चन में पूछा गया है कि किसी 25 सेंटीमीटर फोकस दूरी वाले लेंस की क्षमता कितनी होती है। ये क्वेश्चन मैं आपको गारंटी के साथ बता रहा हूँ आएगा, 4 नंबर आपका बिल्कुल कंफर्म होने वाला है इस क्वेश्चन से, ठीक है। ये कंफर्म क्वेश्चन आएगा, ठीक है, मैं बता रहा हूँ आपको। किसी 25 सेंटीमीटर फोकस दूरी वाले लेंस की क्षमता कितनी होती है, ठीक है। लेंस की क्षमता वाला एक क्वेश्चन एग्जाम में जरूर आएगा। हाँ, वैल्यू हो सकता है चेंज हो जाए, लेकिन क्वेश्चन जरूर आएगा। इसके लिए आप एक फार्मूला को अभी के अभी नोट कर लीजिएगा। फार्मूला होता है लेंस की क्षमता जो है इसको हम पी से डिनोट करते हैं। होता है फार्मूला आपका P is equal to one by K F, P is equal to K one by F. इस फार्मूले को सभी बच्चे नोट कर लेंगे, उम्मीद है आपने नोट कर, नोट कर लिया होगा, ठीक है। अब देखिए P is equal to one by F जो होता है, यहाँ पे एफ जो है वो आपकी फोकस दूरी है, पी हमें ज्ञात करना है, यानी लेंस की क्षमता हमें ज्ञात करना है। जो ये आपका एफ है ना वो फोकस दूरी होता है जो कि मीटर में होनी चाहिए, ये वैल्यू मीटर में होनी चाहिए। बस आपका क्वेश्चन जो है इस फार्मूले पर सॉल्व हो जाएगा। चलिए सॉल्व कर लेते हैं। देखिए हमें पी ज्ञात करना है तो हमने पी बराबर लिख दिया वन बाई एफ की वैल्यू कितनी दी है, आप कहेंगे सर 25 सेंटीमीटर दिया है, लेकिन हमें 25 सेंटीमीटर रखना नहीं है, हमें मीटर में चेंज करना है। तो देखिए जब 25 सेंटीमीटर को जब आप मीटर में चेंज करेंगे तो आप क्या करेंगे, 100 से इसमें भाग देंगे, यानी 100 में जब 25 में जब 100 से भाग देंगे तो दशमलव दो पाँच आपका आ जाएगा, ठीक है। इतना तो आपको क्लियर हो गया होगा। तो यहाँ पे पॉइंट टू फाइव हम लिख लेते हैं, यहाँ पे पॉइंट टू फाइव हम यहाँ पे लिख लेते हैं। अब आपको इसको सॉल्व कर लेना है। तो देखिए यहाँ पे ऊपर एक है, नीचे वन पॉइंट टू फाइव है। तो ऐसा हम क्या करते हैं, हम यहाँ पे ऊपर और नीचे 100 से गुणा कर देते हैं ताकि आपको समझने में आसानी हो जाए। 100 से ऊपर नीचे गुणा करेंगे तो ये ऊपर तो आपका 100 हो जाएगा और नीचे आपका ये 25 यानी 25 हो जाएगा। 25 से 100 को काटेंगे तो आपका कितना आ जाएगा, 4, यानी 4 जो है ये आपकी फोकस इसकी जो है लेंस की क्षमता हो जाएगी। तो यहाँ पे आप देखेंगे ऑप्शन नंबर सी जो दिख रहा है प्लस के 4 डायोप्टर। डायोप्टर क्या है, आपसे एग्जाम में पूछ-, क्वेश्चन पूछा जाता है, 4 ऑप्शन आपको दिख जाएंगे। लेंस की क्षमता का मात्रक क्या होता है, आपको मीटर दिख जाएगा, न्यूटन दिख जाएगा, डायोप्टर दिख जाएगा। याद रखिएगा कि लेंस की क्षमता जो है उसका मात्रक डायोप्टर होता है, इसको हम डी से भी डिनोट करते हैं, डायोप्टर, इसको याद रखिएगा। इस क्वेश्चन से आपके दो क्वेश्चन बनते हैं और दोनों ही मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए अगला क्वेश्चन ये भी बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट है और एग्जाम में बिल्कुल छपने वाला है। पूछा गया है सल्फर दो chloride H two C L two तथा एस सी एल टू का निर्माण करता है। एस सी एल टू में सल्फर का तुल्यांकी भार क्या होगा? ये जो तुल्यांकी भार है, ठीक है, इसके अलावा अणु भार ज्ञात करने वाला क्वेश्चन या फिर मोलानुपाती सूत्र ज्ञात करने वाला, प्रभाजी आसवन, प्रभाजी सूत्र, इस टाइप का एक एक क्वेश्चन हर एक टॉपिक से एग्जाम में आता है। आप प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पेपर उठा करके देख सकते हैं। इस क्वेश्चन का सॉल्व करने का सबसे ईजी तरीका मैं बताने वाला हूँ। सबसे पहले आपको यहाँ पे पता होना चाहिए कि सल्फर का जो परमाणु भार है वो कितना होता है। देखिए अगर सल्फर की बात कर ले तो सल्फर का जो परमाणु भार होता है वो कितना होता है सर, वो होता है आपका थर्टी टू। कितना होता है, जी हाँ, थर्टी टू होता है। अब यहाँ पे एस सी एल टू में सल्फर की संयोजकता याद करनी होगी आपको। एस सी एल टू में किसमें, एस सी एल टू में। तो देखिए एस सी एल टू में क्लोरीन की जो संयोजकता है वो तो एक होगी, सल्फर की जो होगी वो दो होगी। तो सल्फर की जो संयोजकता है वो यहाँ पे आपको पता चल गई दो। कैसे हमने ज्ञात किया, देखिए अब आपको यहाँ पे एस सी एल टू दिखा है या फिर एच टू ओ दिखा है, ठीक है। तो जिसके साथ बड़े परमाणु लिखे हैं उसका विपरीत वाला जो उसके साथ जुड़ा हुआ तत्व है उसी की संयोजकता वो हो जाती है, ठीक है। ये आपने पिछली कक्षा में पढ़ा होगा और नहीं पढ़ा है तो इसको याद रखिएगा। जैसे एस सी एल टू है तो इसमें सल्फर की अगर ज्ञात करना है तो दो होगी, ठीक है। यानी क्लोरीन की जो संख्या है परमाणु की वही उसकी संयोजकता होती है उसके साथ जुड़े परमाणु की, यानी सल्फर की हो जाएगी यहाँ पे, ठीक है। अब यहाँ पे आपको सल्फर का पता है, परमाणु जो इसका परमाणु जो भार है वो कितना था, थर्टी टू था। और संयोजकता इसका कितना है, संयोजकता जो है सल्फर का वो आपको पता चल गया दो है। अब सल्फर का तुल्यांकी भार ज्ञात करना है तो सल्फर का तुल्यांकी भार आपको ज्ञात करना है। तो सल्फर का तुल्यांकी भार बराबर क्या करेंगे आप, सल्फर का परमाणु भार बटा संयोजकता, यानी बत्तीस बटा के दो, बत्तीस बटा दो करेंगे तो काटेंगे तो कितना आएगा भाई बताइए, सोलह ही आएगा ना। तो यही सोलह ग्राम पर मोल ये आपका सल्फर का तुल्यांकी भार हो जाएगा। नोट कर लीजिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जिस बच्चों को थोड़ा डाउट होगा वो एक बार वीडियो को रिवर्स करके जरूर देख लीजिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके मोबाइल स्क्रीन पर है, एक तत्व का तुल्यांकी भार चार है, उसके क्लोराइड का वाष्प घनत्व 59.25 है, तत्व की संयोजकता क्या होगी। ये भी क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। देखिए संयोजकता आपको इसमें ज्ञात करनी है, उस तत्व की संयोजकता क्या होगी इसका कि उसके क्लोराइड का वाष्प घनत्व जो है 59.25 है और तत्व का तुल्यांकी भार आपको प्रश्न में दे दिया गया है। दोस्तों इस क्वेश्चन को भी बिल्कुल नोट कर लीजिएगा, एग्जाम में आपके छप सकता है। देखिए संयोजकता यहाँ पे एक फार्मूला होता है, इसको नोट करेंगे आप सभी बच्चे। संयोजकता बराबर आपका फार्मूला होता है क्या, टू इंटू वाष्प घनत्व। वाष्प घनत्व किसका होगा, जो आपको प्रश्न में प्रश्न में दिया होगा विलयन, ठीक है। टू इंटू वाष्प घनत्व बटा की E plus thirty five point five. इस क्वेश्चन के इस फार्मूले को अगर आप नोट कर लेंगे तो आपको समझने में काफ़ी ईजी होगा, ठीक है, ज़रूर से नोट कर लीजिएगा। अब देखिए इसको हम सॉल्व कर लेते हैं। तो संयोजकता हमें ज्ञात करना है, तो संयोजकता बराबर हम रखेंगे क्या, टू था तो टू रख दीजिए, टू इंटू वाष्प घनत्व। तो वाष्प घनत्व आपको प्रश्न में दिया गया कितना, fifty nine point two five divide by E plus हमने लिखा था, तो ई का मान यहाँ पे दिया गया है तुल्यांकी भार चार, तो यहाँ पे चार रख दीजिए। ई जो है आपका तुल्यांकी भार का मान प्रश्न में दिया गया है चार, ठीक है। प्लस में हमने रखा था क्या, थर्टी फाइव पॉइंट फाइव। अब इतना रखने के बाद जब इसको आप सॉल्व करेंगे, डिवाइड करेंगे, ठीक है, तो आपका जो सॉल्व करने पर आंसर आएगा, संयोजकता इसकी जो आएगी वो आपकी आएगी तीन। कितनी आएगी, तीन। तो यहाँ पर आप अगर ऑप्शन देखेंगे तो सी ऑप्शन इस क्वेश्चन का बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। इस प्रश्न को खुद से सॉल्व करने का प्रयास करिए रफ पेन पे, आपको ये प्रश्न याद हो जाएगा।
दोस्तों ये भी प्रश्न बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट है और मैं आपको ऐसे ही नहीं कह रहा हूँ कि ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ये प्रश्न बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तभी मैं आपको इसको बार बार बोल रहा हूँ कि बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये प्रश्न प्रीवियस ईयर का अगर आप क्वेश्चन पेपर उठाकर देखेंगे हर एक प्रश्न आपको हर प्रीवियस ईयर पेपर में मिल जाएगा, हर सेट में मिल जाएगा आपको। किसी गैस का अणुभार जो है वो प्रश्न में आपको दिया रहेगा, 45 पे दिया गया है। अब इसका एस टी पी पर या फिर एन टी पी पर आपको इसका घनत्व पूछेगा, ठीक है। तो इसके लिए आपको बहुत ही एक ईजी फार्मूला बताने वाला हूँ मैं। देखिए जब भी आपको किसी गैस का विलयन का अणु, अणु, जब इसका घनत्व पूछा गया हो, घनत्व, तो देखिए विलयन का घनत्व बराबर या फिर गैस का घनत्व बराबर फार्मूला आपका होता है विलयन या फिर धातु का अणुभार बटा आयतन लीटर में, ठीक है। यानी अगर इसका घनत्व हम लिखना है, यहाँ पे घ लिखना है, ठीक है, घनत्व बराबर आपका होता है विलयन या फिर गैस का अणुभार, इसको हम एम से लिखते हैं, बटा इसका आयतन जो भी दिया हो प्रश्न में लीटर में होना चाहिए आयतन, इसको आपको ध्यान रखना है। तो इसी फार्मूले का हम इसमें यूज करने वाले हैं। तो यहाँ पे हम बराबर लगाते हैं, एम यानी अणुभार दिया गया है 45, तो 45 इसमें लिख लीजिए आप, जो कि प्रश्न में दे दिया गया है ऑलरेडी, ठीक है। अब इसका आपको पता करना है कि घनत्व, सॉरी आयतन लीटर में। तो देखिए किसी गैस का अणुभार 45 है, इसका एस टी पी पर घनत्व ज्ञात करने के लिए फार्मूला आपका होता है 45 बाई आयतन जो होगा वो आपका कितना होगा, आयतन जो होगा वो आपका होगा 22.4, कितना होगा 22.4, तो इसको आपको 22.4 से भाग देना है। इस फार्मूले को बिल्कुल नोट कर लीजिएगा आप सभी, ठीक है। 45 बटा बाईस दशमलव चार, जब इसको डिवाइड करेंगे तो आपका कितना आएगा दो, दो ग्राम प्रति लीटर। ये आपका ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। अब देखिए 2 ग्राम लीटर इनवर्स लिख दे, यहाँ पे इनवर्स लिखा हुआ है, या फिर ग्राम प्रति लीटर लिख दे, दोनों में कोई अंतर नहीं है, ठीक है। तो उम्मीद है आपको ये क्वेश्चन भी क्लियर हो गया होगा। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है प्रकाश की किरण की जो तरंग दैर्ध्य है, देखिए तरंग दैर्ध्य जो होता है उसको आप लैम्डा से लिखते हैं, इतना मीटर दिया गया है, ठीक है। यह किसके बराबर है, क्या ये 0.6 माइक्रोन के बराबर है, 6 माइक्रोन के बराबर है, 60 माइक्रोन के बराबर है, या फिर 600 माइक्रोन के बराबर है। आप अच्छे जानते हैं कि एक माइक्रोन जो होता है, एक माइक्रोन, माइक्रोन को जो है हम ऐसे लिखते हैं म्यू की तरह, ठीक है। एक माइक्रोन बराबर ten to the power minus की सिक्स मीटर होता है। ये आपको कुछ बच्चों को पता होगा, नहीं पता है तो नोट कर लीजिएंगे। अब देखिए इसमें आपको दिया गया है तरंग दैर्ध्य, ठीक है, मीटर में वैल्यू दिया गया है। अब आपको बताना है कि माइक्रोन में इसकी वैल्यू कौन सी सही होगी। तो देखिए zero point zero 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 six, zero point zero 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 six metre में वैल्यू दिया गया है बराबर, इसको आप चाहें तो, या आपको ये वैल्यू दिख रही है ना, इसको आप ऐसे लिख सकते हैं, क्या इस वैल्यू को आप छः into ten to the power minus के पाँच लिख सकते हैं, क्योंकि अगर आप काउंट करेंगे छः के बाद तो एक दो तीन चार और एक पाँच, पाँच वैल्यू है, तो six into ten to power minus five लिख सकते हैं। आपसे अगर हम पूछें नॉर्मली कि सर ये बताइए क्या आप इस पूरी वैल्यू को ऐसे लिख सकते हैं, Ten to the power minus five लिख सकते हैं? तो आप कहेंगे सर बिल्कुल लिख सकते हैं, क्योंकि ये मैंने आपको पढ़ा है अच्छे से। तो six into ten to the power minus five हमने यहाँ पे लिखा है। अगर आप चाहें तो इसको six into ten to the power minus five जो है इसको साठ, यहाँ पे साठ कर लीजिए, into ten to the power minus six कर लीजिए, ये भी आप लिख सकते हैं। आप कहेंगे सर बिल्कुल हम लिख सकते हैं। अब देखिए six in sorry sixty into ten to the power minus six लिख दिया है। अब आप जानते हैं कि एक माइक्रॉन में ten to the power minus six क्या होते हैं, मीटर होते हैं। तो यहाँ पर ten to the power minus six metre जो है इसके जगह पर आप साठ, यहाँ पे ten to the power minus six था तो यहाँ पे आप माइक्रॉन लिख सकते हैं। आप कहेंगे सर बिल्कुल लिख सकते हैं। तो इसी प्रकार साठ माइक्रॉन, यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का सही उत्तर होगा। नॉर्मल सी बात है कि मीटर में वैल्यू दिया गया है, इसको आपको माइक्रॉन में चेंज करना है, ठीक है। तो आपको उम्मीद है कि ये प्रश्न भी बहुत ही अच्छे से क्लियर हो गया होगा। आपको अगर इतना भी डाउट है तो आप डायरेक्ट कर सकते हैं। Zero point zero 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 six है। अब इसको आपको मीटर में दिया गया है, माइक्रोन चेंज करना है तो डायरेक्टली आपका ten to the power minus six से भाग दे दीजिए इसमें, ठीक है, सीधे इसमें भाग दे दीजिए, तब भी आपका वैल्यू जो है वो आ जाएगा। अगला क्वेश्चन पूछा गया है एस आई पद्धति में पृष्ठ तनाव का मात्रक क्या है। ये बहुत ही ईजी क्वेश्चन है और प्रीवियस ईयर में कई बार पूछा गया है। देखिए पृष्ठ तनाव जो है इसका एस आई पद्धति में जो मात्रक है वो न्यूटन प्रति मीटर है। कितना है? न्यूटन प्रति मीटर है। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। इसका जो फार्मूला होता है पृष्ठ तनाव जो होता है इसको अगर हम टी से लिखें, ठीक है, सरफेस टेंशन, तो पृष्ठ तनाव बराबर आपका होता है एफ बाई के ए। क्या होता है? एफ बाई के। इस फार्मूले को नोट कर लीजिए, इस पर आपको न्यूमेरिकल देखने को मिल सकता है छोटा सा। अगला क्वेश्चन है, एक कार जो है ए से बी तक 20 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से जाती है तथा 30 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से वापस आती है। इस यात्रा के दौरान कार की औसत चाल क्या होगी? देखने में आपको प्रश्न काफ़ी बड़ा लग रहा होगा, लेकिन ऐसा ही क्वेश्चन एग्जाम में पूछ लिया जाता है। थोड़ा सा इसको हम छोटा कर लेते हैं ताकि आपको समझा सकें। अब देखिए इसको सॉल्व करने का तरीका क्या होने वाला है। यहाँ पे आपको औसत चाल पूछा गया है, तो औसत चाल का भी एक फार्मूला होता है। एक आप फार्मूले का बुक बना लीजिए, उसमें आप जितने फार्मूले मैं आपको नोट करा रहा हूँ नोट करते चलिए। एग्जाम के टाइम अगर आप एक झलक उस देख को जाते, एक बार भी देख के चले जाते हैं उस फार्मूले को, उस बुक को, तो आपको हर एक फार्मूले जो है माइंड में सेट रहेंगे। Two V one V two by V one plus V two, two V one by V one V two by V one plus V two. अब यहाँ पे आपको वैल्यू पुटअप करना है। वी वन की वैल्यू दिया गया है कितना, बीस, वी टू की वैल्यू तीस, ठीक है। तो आपको यहाँ पे रख लेना है वैल्यू। तो यहाँ पे हमने रख रहे हैं टू, वी वन की वैल्यू कितनी है सर, तो वी वन की वैल्यू सर यहाँ पे दिया गया है बीस, वी टू की वैल्यू कितनी दी गई है तीस, divided by V one plus V two, यानी तीस और बीस कितना हो जाएगा, पचास होगा, पचास होगा ना, बिल्कुल पचास होगा। अब देखिए तीस के दो, दो, तीस का बीस में गुणा करिए और दो का गुणा करिए, तो तीस दूना के साठ, छः दूना बारह, एक सौ बीस होगा टोटल। तो यहाँ पे औसत चाल कितना आया एक सौ बीस और डिवाइड बाई कितना था नीचे, नीचे था आपका तीस बीस पचास। तो यहाँ पे एक जीरो से एक जीरो काट दीजिए, बारह में जब पाँच से भाग देंगे आप तो कितना आएगा बताइए, बारह में जब आप पाँच से भाग देंगे तो कितना आएगा वैल्यू। क्या इसको सॉल्व करना आपको आ रहा है?
हाँ यहाँ पे आपका सॉरी यहाँ पे क्वेश्चन ने मिस्टेक कर दिया है, तीस और बीस और दो का जब गुणा करेंगे तो एक सौ बीस नहीं आएगा बल्कि बारह सौ आएगा, और बारह सौ में जब आप पचास से भाग देंगे तो कितना आएगा आपका, एक सौ बीस बटा के पाँच आएगा। एक सौ बीस को जब पाँच से डिवाइड करेंगे तो आपका कितना आएगा, पाँच दूना के दस, पाँच चौका बीस, यानी चौबीस किलोमीटर प्रति घंटा। यहाँ पर बी ऑप्शन जो है इस प्रश्न का सही उत्तर आ जाएगा। ठीक है, हाँ थोड़ा सा हमने गुणा करने में गलत कर दिया था। तीस बीस का जब गुणा करेंगे ना तो तीस दूना के साठ, छः सौ आएगा, और छः सौ में जब दो का गुणा करेंगे तो आपका बारह सौ आ जाएगा। हमने यहाँ पे एक सौ बीस रख लिया था। अगला क्वेश्चन है, परमाणु का नाभिक जो है वो किसका बना होता है? प्रोटॉन और न्यूट्रॉन का, प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन का, न्यूट्रॉन और इलेक्ट्रॉन का, और प्रोटॉन न्यूट्रॉन एंड इलेक्ट्रॉन का। दोस्तों आपको हमारे पढ़ाने का तरीका कैसा लग रहा है, क्या आपको हम क्वेश्चन समझा पा रहे हैं या फिर नहीं आ रहे हैं, ये हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। आपका ये कमेंट हमें सुझाव देगा और हम आप, आपको और भी इम्प्रूवमेंट करने का प्रयास करेंगे। तो यहाँ पर सिक्सटी नंबर क्वेश्चन में पूछा गया है, परमाणु का नाभिक बना होता है। तो देखिए परमाणु का जो नाभिक है वो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन का बना होता है। प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर में कई बार पूछा गया है। आप अगर मैं अगर आपको लग रहा है कि मैं ऐसा ही बोल रहा हूँ तो आप प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पेपर उठा कर देख सकते हैं। आपको ये सभी प्रश्न जो हैं किसी न किसी सेट में जरूर देखने को मिल जाएंगे। परमाणु का नाभिक किसका बना होता है? तो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन का बना होता है। इसको नोट कर लीजिएगा। अच्छा, बहुत ही ईजी क्वेश्चन है, पूछा गया न्यूट्रॉन की खोज किसने करी थी? न्यूट्रॉन की खोज जेम्स चैडविक ने, रदरफोर्ड ने, जे जे थॉमसन ने या फिर विलियम क्रुक्स ने की थी। देखिए न्यूट्रॉन, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन, यहाँ पे इलेक्ट्रॉन, यहाँ पे आ गया प्रोटॉन, यहाँ पे आ गया आपका न्यूट्रॉन। इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन, इन तीनों की जो खोज है इसमें तीनों में से एक क्वेश्चन जो है एग्जाम में आपके आता है। तो देखिए न्यूट्रॉन की जो खोज की थी वो जेम्स चैडविक ने की थी। कब की थी सर? तो उन्नीस सौ सत्तर ईस्वी में की थी। न्यूट्रॉन की खोज जेम्स चैडविक ने उन्नीस सौ सत्तर ईस्वी में की थी, इसको नोट कर लीजिएगा। इलेक्ट्रॉन की बात कर लें तो देखिए इलेक्ट्रॉन की जो खोज है, इलेक्ट्रॉन की जो खोज है वो किसने किया था? तो इसने किया था जे जे थॉमसन ने किया था। यहाँ पे थॉमसन या फिर टॉमसन हो सकता है। तो इलेक्ट्रॉन की खोज जो है वो जे जे थॉमसन ने किया था। वहीं अगर प्रोटॉन की बात कर लें तो आपका होता है रदरफोर्ड ने किया था, ठीक है। और वही आपका बात कर लें इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन की खोज किसने की थी, तो वो जेम्स चैडविक ने की थी। कैसे आप याद करेंगे? आप यहाँ पे इलेक्ट्रॉन को ई से लिखिए, इलेक्ट्रॉन, यहाँ पे प्रोटॉन और यहाँ पे न्यूट्रॉन। एक फार्मूला बता रहा हूँ आपको, टी आर सी, इसके नीचे आप लिख लीजिए। अब इसको आप कैसे याद कर पाएंगे? इलेक्ट्रॉन की खोज टॉमसन ने की थी, प्रोटॉन की खोज रदरफोर्ड आर से हो जाएगा, और न्यूट्रॉन की खोज सी से किसने की थी? चैडविक ने की थी, ठीक है। तो ये ट्रिक अगर आपको अच्छा लगा हो तो कमेंट करके बता दीजिएगा और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। ऐसे ही हमने भी याद कर रखा है, आपको भी ये काफ़ी ईजी लगेगा याद करने में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एम कोष में इलेक्ट्रॉनों की अधिकतम संख्या कितनी होगी? ये क्वेश्चन देखिए प्रीवियस ईयर में पूछा गया था और बहुत से बच्चे इसका आंसर नहीं दे पाए, लेकिन बहुत ही ज़्यादा ईजी क्वेश्चन था ये। इसको सॉल्व करने का एक बहुत ही ईजी तरीका मैं बताने वाला हूँ।
एम कोष में इलेक्ट्रॉनों की अधिकतम संख्या जो है कितनी होगी? तो देखिए आपके जो उपकोष होते हैं वो कैसे होते हैं, के एल एम और के एल एम और एन, ये आपके चार उपकोष होते हैं आपके इलेक्ट्रॉनों के भरने के क्रम में आधार पर, ठीक है। तो के एल एम एन होता है, तो जो के उपकोष होता है इसमें केवल दो इलेक्ट्रॉन भर सकते हैं आप अधिकतम। एल में कितने भर सकते हैं, तो आप एल में आठ भर सकते हैं। एम में कितने भर सकते हैं, तो एम में अठारह भर सकते हैं। और अगर एन की बात कर लें तो एन में आप थर्टी टू इलेक्ट्रॉन मैक्सिमम भर सकते हैं। बात किया गया है यहाँ पर एम की, ठीक है, तो आप कहेंगे सर अठारह भर सकते हैं। एल की अगर क्वेश्चन पूछा गया था होता तो आप आठ भरते, के का बात किया गया होता तो दो भरते, और एन की अगर वैल्यू पूछी गई होती तो आप थर्टी टू लिखते। यहाँ पर एम की पूछी गई बात पूछी गई है, तो एम में आप अधिकतम जो इलेक्ट्रॉन भरेंगे वो कितने भरेंगे सर, थर्ड सॉरी एटीन यानी अठारह, ठीक है। बहुत ही ईजी क्वेश्चन है। के एल एम एन चार आपके सेल हैं और चारों में कैसे होते हैं, दो आठ अठारह और बत्तीस, याद कर लीजिएगा इसको, ठीक है। चार अंक आपका चार अंक बिल्कुल कंफर्म हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सोडियम आयन सम इलेक्ट्रॉनिक है किसके, बताइए। सोडियम आयन जो है वो किसके सम इलेक्ट्रॉनिक है सर, तो ये है आपके किसके, मैग्नीशियम पर जो दो धनायन है ये इसके सम इलेक्ट्रॉनिक है। सिक्सटी थ्री का करेक्ट आंसर जो होगा वो आपका हो जाएगा बी ऑप्शन, ठीक है। अच्छा कैसे इसको सॉल्व करेंगे, देखिए अगर आप बात कर लें सोडियम की, एन ए सोडियम की बात कर लें तो सोडियम जो है इसका परमाणु क्रमांक कितना होता है सर, तो आप कहेंगे सर सोडियम जो है इसका परमाणु क्रमांक कितना होता है, आप कहेंगे सर ग्यारह होता है। अब इस पर एक धनायन है यानी एक धनायन यानी एक इसने उधार ले रखा है, तो ग्यारह में से आप एक घटा देंगे तो कितना आ गया, दस आ गया। अगर मैग्नीशियम की बात कर लें तो मैग्नीशियम जो है इसका बारह होता है और इस पर दो धनायन है यानी दो इन्होंने उधार ले रखा है किसी से, दो घटा दीजिए यहाँ पे आपका कितना आ गया, दस आ गया, यानी दोनों बराबर आ रहे हैं वैल्यू, यानी दोनों एक दूसरे के सम इलेक्ट्रॉनिक है। इलेक्-, सम इलेक्ट्रॉनिक किसे कहते हैं, जिसमें दो किसी परमाणु की इलेक्ट्रॉनों की संख्या आपस में समान हो, यानी इसके भी इलेक्ट्रॉन की संख्या बराबर है और इसके भी बराबर है, ये दोनों एक दूसरे के क्या होंगे, सम इलेक्ट्रॉनिक होंगे, ठीक है। अब देखिए अगर आपको एक चीज़ बता दें हम, अगर सोडियम पे धनायन चार्ज लगाए तो इसका मतलब क्या हुआ, अगर सोडियम पे एक धनायन चार्ज लगाए, धन आयन यानी इसने कर्ज ले रखा है, इसने उधार ले रखा है, अगर आपसे हमने कुछ ले लिया तो हम पर क्या होगा, हमारे पर तो एक वैल्यू बढ़ गई ना। हमारे पास बताइए दस जो है, अ, बुक्स थे, यानी दस हमारे पास मैंगोज थे, ठीक है, हमने आपसे जो है आपसे एक उधार ले लिया तो आपके पास हमारे पास क्या हुआ, एक धनायन लग गया, हमारे पास ग्यारह हो गया, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे धन आयन केमिस्ट्री में लिखने का तरीका होता है, यहाँ पे दस के ऊपर अगर यहाँ पे धन आयन लगा है तो ये ग्यारह माना जाएगा, यानी एक इन्होंने उधार ले रखा है। इसको डिनोट करने का तरीका होता है, यहाँ पे हम प्लस लगा देते हैं तो इससे हम समझ सकते हैं कि इसने कुछ किसी से लिया हुआ है। अब अगर इसके पास दस आम थे, आपके पास कितने थे, आठ आम थे, आपने इसको एक दे दिया तो इसके पास जो होगा एक धनायन चार्ज लग जाएगा, लेकिन आपके पास जो होगा एक आपके पास ऋणायन चार्ज लग जाएगा, यानी आपने उधार किसी को दे रखा है, ठीक है। तो यही चीज़ यहाँ पे आयन जो है धन आयन और ऋणायन का मतलब होता है। यहाँ पर टू लगाया है यानी इसने दो उधार जो है किसी को जो है लिया हुआ है, ठीक है, इस पर धनायन है। ओके, तो उम्मीद है आपको ये चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। सम इलेक्ट्रॉनिक समझ आ गया होगा, समस्थानिक, समभारिक, ये सब चीज़ें मैंने आपको ऑलरेडी बता रखा है।
अगला क्वेश्चन है 500 किलोग्राम की एक क्रेन 36 किलोमीटर प्रति घंटा के वेग से 50 मीटर त्रिज्या में से मुड़ती है, अभिकेंद्रीय बल जो है इसका क्या होगा? अभिकेंद्रीय बल निकालने का एक बहुत ही बेसिक सा फार्मूला है, अभिकेंद्रीय बल या फिर इसको अभिकेंद्रीय त्वरण भी बोलते हैं। देखिए अभिकेंद्रीय बल याद करने के लिए मैं आपको फार्मूला बता रहा हूँ, F is equal to M V square by K R, M V square by K R. अब आपको एफ ज्ञात करना है तो एम की वैल्यू कितनी दी गई है, 500 किलोग्राम, तो यहाँ पे 500 रख दीजिए इंटू किलोग्राम में वैल्यू दी गई है तो इसको आपको क्या करना होगा, ग्राम में चेंज करना होगा, तो यहाँ पे 100 से गुणा कर दीजिएगा। एम भी भी की वैल्यू जो दिया गया है यहाँ पे प्रश्न में आ, वो आपका यहाँ पे भी पाँच सौ किलोग्राम की एक क्रेन है, छत्तीस किलोमीटर प्रति घंटा के वेग से जो है घूम रही है, ठीक है। तो यहाँ पे आप रख लीजिए हंड्रेड और यहाँ पे आर की जो वैल्यू है कितना दिया गया है, तो पचास, त्रिज्या जो है वो पचास दिया गया है, ठीक है। तो पचास से इसको भाग दीजिए आप, तो जब पचास से इसको भाग देंगे तो यहाँ पे जीरो जीरो कैंसिल आउट हो जाएगा और आपका यहाँ पे पचास और हंड्रेड का जब गुणा करेंगे तो जो वैल्यू आएगी वो कितनी आ जाएगी बताइए, बिल्कुल एक हज़ार न्यूटन। यहाँ पे बी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा, क्योंकि यहाँ पाँच जो है उससे पाँच जो है कैंसिल आउट हो जाएगा। यहाँ पर ऊपर देख सकते हैं इस वाले पाँच से इस वाला पाँच जो है कैंसिल आउट हो जाएगा। यहाँ पर आपका सौ में जब एक एक जीरो बढ़ा देंगे तो कितना हो जाएगा, एक हज़ार न्यूटन हो जाएगा। तो यहाँ पे बी ऑप्शन इस क्वेश्चन का सही उत्तर हो जाएगा। एक बार फिर समझ लीजिए कि कुछ बच्चों को डाउट हो रहा होगा, यहाँ पर हमने ज्ञात करना था एफ इज इक्वल टू क्या था, M V square by R. R जो है त्रिज्या है तो आर की वैल्यू आपको पता है यहाँ पे पचास दिया गया है मीटर में, और 500 किलोग्राम यहाँ पे प्रश्न में दिया गया है आपको, एम की वैल्यू जो है वो यहाँ पे दिया गया है 50 किलोग्राम। अब यहाँ पे भी की जो वैल्यू है वो 36 किलोमीटर प्रति घंटा दिया है, तो इस 36 किलोमीटर प्रति घंटा जो है ना इसको आपको मीटर पर सेकंड में चेंज करना होगा। तो 36 जो है इसको हमने पाँच बटा अठारह से गुणा कर दिया। देखिए अब जब भी मीटर पर सेकंड में चेंज करना होता है तो पाँच बटा अठारह से गुणा करते हैं। वहीं अगर छत्तीस मीटर पर सेकंड दिया होता और आपको किलोमीटर प्रति घंटा में चेंज करना होता तो आप अठारह बटा पाँच से गुणा करते। अठारह से जब छत्तीस को काटेंगे तो दो बार कट जाएगा और पाँच दूना के आपका दस हो जाएगा। हमने यहाँ पे सौ इसलिए रखा था क्योंकि एम भी स्क्वायर था, दस का जब स्क्वायर करेंगे तो आपका कितना आएगा, सौ आएगा, इसलिए हमने वहाँ पर डायरेक्ट हंड्रेड रख दिया था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 160 मीटर त्रिज्या वाले वक्र मार्ग पर 400 मीटर प्रति सेकंड चाल से गति करते हुए मोटरसाइकिल का त्वरण क्या होगा। देखिए ये सभी क्वेश्चन प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं, आपको लग रहा होगा थोड़ा हार्ड क्वेश्चन है लेकिन बहुत ही ईजी है और आपको अगर फार्मूला केवल याद है तो आप इसको सॉल्व कर पाएंगे ईजिली। देखिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए आपको फार्मूला यहाँ पे त्वरण ज्ञात करना है, तो त्वरण का फार्मूला होता है A is equal to V square by K R, A is equal to V square by R. इस फार्मूले को सभी बच्चे नोट कर लेंगे। अब आपको ए ही ज्ञात करना है तो ए स्क्वायर बराबर ए बराबर आपका हो जाएगा वी स्क्वायर, तो वी की वैल्यू कितनी दी गई है, वी स्क्वायर दिया गया है चार सौ दिया गया है, तो चार सौ का स्क्वायर करेंगे तो चार सौ इंटू हम यहाँ पे चार सौ लिख लेते हैं, डिवाइड बाई आर की वैल्यू कितनी दी गई है, एक सौ साठ मीटर त्रिज्या है, तो एक सौ साठ यहाँ पे लिख लीजिए, भाग दे दीजिए तो बहुत ही ईजी हो जाएगा। देखिए चार सौ इंटू चार सौ डिवाइड बाई कितना है आपका एक सौ साठ। अब इसको सॉल्व करना आपको नहीं आ रहा है, बहुत ही ईजी चीज़ है ये तो। सौ एक जीरो से एक जो आपका ऊपर नीचे कैंसिल कर दीजिए, सोलह है तो सोलह से आपको इसमें भाग देना है, तो चार से अगर काटेंगे तो चार एक कम चार दस हो जाएगा और चार चौका सोलह, चार से इसको काट दीजिए, आपका बचेगा कितना, सौ इंटू दस, यानी कि कितना हो जाएगा, सौ और दस का जब गुणा करेंगे आपस में तो कितना हो जाएगा, सौ और दस का जब गुणा करेंगे टोटल तो आपका हो जाएगा कितना, एक हज़ार मीटर। लेकिन आपको किलोमीटर में आंसर दिया गया है तो एक हज़ार जो है आपका एक किलोमीटर प्रति सेकेंड हो जाएगा। यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का सही उत्तर हो जाएगा। उम्मीद है आपको ये क्वेश्चन भी समझ में आ गया होगा। देखिए अगला बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, और जितना बड़ा क्वेश्चन है उतना ही ईजी सॉल्यूशन है। एक मनुष्य जो कि 990 मीटर दूर स्थित सीटी की ध्वनि सुनकर अपनी घड़ी मिलाता है, उसकी घड़ी में कितना दोष रहेगा? हवा में ध्वनि का वेग जो है वो प्रश्न में दिया गया है। तो इसको देखिए सॉल्व करने का तरीका आपका है, फार्मूला नोट करिएगा। फार्मूला आपका है T is equal to T is equal to D by के कितना भी, डी बाई के भी। डी क्या है, डिस्टेंस यानी दूरी है, तो 990 मीटर दिया गया है, और भी जो है वो क्या है आपका, हवा में ध्वनि का वेग दिया है 330 मीटर पर सेकेंड, तो 330 लिख दीजिए यहाँ पे, बस भाग दे दीजिए, तो इससे ही कैंसिल कर दीजिए, तैंतीस तिया के निन्यानवे, तीन यहाँ पे आपका इसका आंसर आ गया। अब 30 सेकेंड तेज होगा या फिर 3 सेकेंड सुस्त होगा, 3 सेकेंड तेज होगा या फिर 3 सेकेंड सुस्त होगा, तो देखिए ये जो होगा वो आपका 3 सेकेंड सुस्त ही होगा। यहाँ पर तीन ऑप्शन इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट होगा, क्योंकि उसकी घड़ी में दोष पूछा गया कितना रहेगा। 990 मीटर दूर कोई व्यक्ति खड़ा है, अब उसको कोई सीटी की ध्वनि सुनाई दे रही है, सुनने के बाद जब उस घड़ी को मिला रहा है ना तो उसमें कुछ दोष दिख रहा है, तो कितनी दोष का देखा, 3 सेकेंड, यानी कि सुनने के और समय के, ठीक है, जब वो सुन रहा है और वो घड़ी जब देख रहा है, उन दोनों के बीच में 3 सेकेंड का समय अंतराल होगा। दोस्तों अगर आप इस क्लास को ले रहे हैं और आपने हमारी पिछली चार जो सेट हमने आपको सॉल्व कर रखा है उसको देख रहे हैं अच्छे से और प्रॉपरली नोट्स बना रहे हैं, क्वेश्चन को समझ रहे हैं, तो आपको किसी भी चैनल से कोई भी पेड कोर्स लेने की बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं है, क्योंकि हमने यहाँ पे क्रैश कोर्स चला रखा है आप सभी के लिए, ताकि आप एक अच्छे गवर्नमेंट कॉलेज में एडमिशन ले सकें, आपको किसी भी कोर्स की लेने की आवश्यकता बिल्कुल भी ना पड़े। तो इन क्लासेस को अगर आप ले लेते हैं अच्छे से तो गारंटी है कि आप एक अच्छे गवर्नमेंट कॉलेज में एडमिशन ले पाएंगे। एक साबुन के बुलबुले को ऋण आवेश दिया गया है तो उसकी त्रिज्या क्या होगी? एक साबुन का बुलबुला है, अब इसको ऋण आवेशित दे रहे हैं तो उसकी त्रिज्या जो है कम हो जाएगी या फिर बढ़ जाएगी? तो उसकी जो त्रिज्या होगी वो बढ़ जाएगी। अगर साबुन का बुलबुला है, ठीक है, साबुन का बुलबुला उसमें अगर ऋण आवेशित कर रहे हैं उसको, तो उसका जो त्रिज्या है यानी वो साइज जो है इतना बड़ा था ना, ऋण आवेशित करेंगे तो इतना बड़ा हो जाएगा, साइज बढ़ जाएगी। बी ऑप्शन करेक्ट होगा।
अच्छा, सिलिकॉन क्या है? सिलिकॉन जो है क्या ये अर्धचालक है, चालक है, कुचालक है या फिर उपयुक्त में से कोई नहीं है? तो याद रखिए जो सिलिकॉन है ये एक प्रकार का अर्धचालक है। इसके अलावा आपसे एग्जाम में एक क्वेश्चन और पूछा जा सकता है, जर्मेनियम। क्या? जर्मेनियम। तो देखिए जर्मेनियम और सिलिकॉन ये दो जो है अर्धचालक के अंतर्गत आते हैं, यानी कि इसमें आ, ये जो होते हैं ऐसे बिहेव करते हैं कि ये चालक भी होते हैं और कुचालक भी होते हैं, यानी दोनों के गुण इसमें होते हैं। तो सिलिकॉन और जर्मेनियम जो है वो अर्धचालक यानी सेमी कंडक्टर कहलाते हैं। ये एग्जाम में कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है। और जर्मेनियम सिलिकॉन जो है इसका प्रयोग किया जाता है आपके डायोड या फिर ट्रांजिस्टर बनाने के लिए प्रयोग किया जाता है। इसके अलावा जो आपका सौर सेल होता है इसको बनाने के भी इसमें प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्रिस्टलीय ठोस है, इनमें से क्रिस्टलीय ठोस क्या है? कांच, प्लास्टिक, रबर या फिर शर्कर, शक्कर यानी शर्करा। तो क्रिस्टलीय ठोस इसमें पूछा गया है, तो क्रिस्टलीय ठोस जो है वो आपका शक्कर यानी शर्करा। शक्कर आपने देखा चीनी जो होता है, चीनी के दाने जो होते हैं वो क्रिस्टलीय ठोस होते हैं। डी ऑप्शन करेक्ट होगा इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन से कथन जो है वो सही है? तो मैं आपका टाइम बर्बाद नहीं करूंगा। किसी तत्व की परमाणु संख्या वही होती है जो उसके परमाणु के नाभिकों में प्रोटॉनों की संख्या होती है, यानी परमाणु जो कि साफ तौर पे समझिए, अगर कोई तत्व है, यानी अगर हम यहाँ पे बात कर लें ऑक्सीजन की बात कर लेते हैं, ऑक्सीजन का जो परमाणु क्रमांक है वो आठ होता है, परमाणु भार जो होता है वो कितना होता है, सोलह होता है, यही होता है ना। Hydrogen, helium, lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen. तो यहाँ पे बिल्कुल क्लियर है। अब पूछा जाएगा इसका परमाणु क्रमांक कितना है, ऑक्सीजन का परमाणु क्रमांक आपसे अगर पूछें हम तो आप कहेंगे सर इसका परमाणु क्रमांक जो है कितना है, आठ ही तो है, परमाणु क्रमांक आठ है। अब आपसे पूछा जाए कि इसमें ऑक्सीजन की प्रोटॉनों की संख्या कितनी है, तो प्रोटॉनों की संख्या जो होगी वो आठ ही होगी। इससे यही स्पष्ट होता है कि इस तत्व की, किसी भी तत्व की जो परमाणु क्रमांक होती है या फिर परमाणु की जो संख्या होती है वो उसके प्रोटॉनों की संख्या के बराबर होती है। इसको याद रख लीजिएगा, ठीक है, काफ़ी आपके लिए हेल्पफुल होगा। सी ऑप्शन करेक्ट होगा यहाँ पे। नेक्स्ट प्रश्न आपसे पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन एक वैद्युत संयोजी बंध है? B F three, C H four, C S I C L four, M G C L two. तो देखिए वैद्युत संयोजी बंध की जब भी बात आती है तो वो आपका M G C L two जो है मैग्नीशियम क्लोराइड, ये आपका वैद्युत संयोजी बंध है। डी ऑप्शन करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन है, प्रबलतम बंध इनमें से कौन सा है? कार्बन एक बॉन्ड से जुड़ा हुआ है, एक एक कार्बन, ठीक है, कार्बन हाइड्रोजन से सिंगल बॉन्ड से जुड़ा हुआ है, कार्बन नाइट्रोजन से ट्रिपल बॉन्ड के साथ जुड़ा हुआ है, और यहाँ पे कार्बन जो है ऑक्सीजन से सिंगल बॉन्ड से जुड़ा हुआ है। तो इसमें जो प्रबलतम बॉन्ड होगा, क्योंकि यहाँ पे तीन बॉन्ड से जुड़े हुए हैं। देखिए अगर आप आ, किसी चीज़ को, ठीक है, यहाँ पे आपका समझ लीजिए एक खूंटी है, खूंटी जानते हैं आप, है ना, कील है, कील। जैसे आपको जो है गांव घर में कोई जा, जानवर होते हैं, बकरी गाय, उसको बांधते हैं खूंटे से, तो मान लीजिए ये आपका यहाँ पे खूंटा है, ठीक है, ये आपका क्या है, समझ लीजिए बहुत मज़ा आएगा, खूंटी है। अब ठीक है, यहाँ पे आपकी गाय है, यहाँ पे आपकी जो है गाय माता है, ठीक है। अब इस गाय को आप इस खूंटी से बांध रहे हैं, तो क्या इसको आप अगर एक रस्सी से बांध रहे हैं तो ये ज़्यादा मजबूत होगा, या फिर दो रस्सी से बांध रहे हैं ज़्यादा मजबूत होगा? लेकिन यहाँ पे तो तीन बॉन्ड से, तीन रस्सी से बांधा हुआ है, तो ये तो ज़्यादा मजबूत हुआ ना। तो सिंपल सी चीज़ है, यहाँ पर कार्बन नाइट्रोजन के साथ ट्रिपल बॉन्ड से जुड़ा हुआ है, तो ये काफ़ी ज़्यादा मजबूत प्रबलतम बंद होगा, बॉन्ड होगा, ठीक है। देखिए एक क्वेश्चन पूछा गया है, यदि किसी तार की लंबाई दोगुनी कर दी जाए तथा इसकी अनुप्रस्थ काट भी दोगुनी कर दी जाए तो इसका प्रतिरोध जो है वो क्या होगा? यदि किसी तार की जो लंबाई है उसको दोगुना कर दिया जा रहा है यहाँ पे, ठीक है, तो इसको समझने का बहुत ही एक अच्छा तरीका मैं बता रहा हूँ आपको। आपको फार्मूला पता है, rho is equal to rho by L, rho is equal to R A by L, या फिर इसको आप लिख सकते हैं आर बराबर, आप लिख सकते हैं आर बराबर, इसको आप पछांतर कर रहे हैं तो आपका हो जाएगा रो एल बाई ए। क्या हो जाएगा? रो एल बाई ए। अब यहाँ पे अगर इसकी लंबाई को दोगुना कर दिया जा रहा है, लंबाई क्या है एल, यहाँ पे एल है, इसको अगर दोगुना कर दें, ठीक है, और इसकी अनुप्रस्थ काट की जो काट है यानी ए जो है इसको भी दोगुना कर दिया जाए तो प्रतिरोध पर क्या प्रभाव पड़ेगा बताइए? प्रतिरोध पर इसका क्या प्रभाव पड़ेगा? कोई प्रभाव पड़ेगा? अब देखिए सिंपल सा चीज़ है, आर बराबर आपका है रो एल बाई ए। अब ऊपर भी दो गुना कर दे रहे हैं, नीचे भी दो गुना कर रहे हैं, दोनों कट जाएगा, कोई परिवर्तन हुआ? वही रहेगा, कोई भी परिवर्तन नहीं हो रहा है। उम्मीद है आपको चीज़ें समझाई जो जा रही हैं वो समझ में आ भी रही होंगी। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी 16 सेंटीमीटर फोकस दूरी वाले अवतल दर्पण के वक्रता केंद्र पर एक वस्तु रखी गई है, यदि उस वस्तु को फोकस दूरी की ओर 8 सेंटीमीटर खिसकाया जाता है तो उसकी प्रतिबिंब की प्रकृति जो है वो क्या होगी? बहुत ही ईजी क्वेश्चन है ये, और ये क्वेश्चन जो है आप सभी इसको सॉल्व करेंगे, ये आपके लिए होमवर्क होगा। हाँ, मैं फार्मूला इसका बता दे रहा हूँ आपको। इसका जो आंसर होगा वो आपका होगा वास्तविक और आवर्धित। आप इसको कैसे सॉल्व करेंगे, कौन सा फार्मूला यूज़ करेंगे, आप हमें कमेंट सेक्शन में बताइएगा, ठीक है। आने वाली नेक्स्ट क्लास में हम आपको इसका सॉल्यूशन भी प्रोवाइड करा देंगे। दोस्तों ये जो होगा हमारी आज की इस क्लास का आखिरी क्वेश्चन होगा, और शेष जो 25 क्वेश्चन फिजिक्स और केमिस्ट्री के बचे होंगे वो हम आपको नेक्स्ट क्लास में सॉल्व कराएंगे। ये क्वेश्चन बिल्कुल नोट कर लीजिएगा, एक जो है फिगर आपके एग्जाम में ऐसा ही क्वेश्चन देगा, 110% आएगा, 200% कह सकते हैं आएगा, और आपको इसको सॉल्व करना होगा। और ये बहुत ही ईजी होता है, अगर आप इसको समझ गए तो आप इसको चुटकी में केवल देख कर ही सॉल्व कर पाएंगे। मैं आपको इसका बहुत ही ईजी तरीका बताने वाला हूँ। पूछा जाएगा, देखिए आई यानी क्या होता है, करंट, धारा का मान। तो आपको इस सर्किट में धारा का मान ज्ञात करना होता है। क्या करना होता है, धारा का मान। आप जानते हैं किरचॉफ का जो प्रथम रूल होता है, किरचॉफ महोदय ने दो नियम दिए थे। किरचॉफ का फर्स्ट रूल था एक, और किरचॉफ का सेकेंड रूल था। अब देखिए किरचॉफ ने फर्स्ट रूल में ये बताया था ना कि किसी भी परिपथ की किसी भी संधि पर मिलने वाली धाराओं का जो बीजगणितीय योग होता है वो शून्य होता है। यानी कि अगर यहाँ पे देखिए, यहाँ पे एरो कैसे लगा है, ऐसे लगा है, यहाँ पर एरो ऐसे लगा है, यहाँ पर एरो इस साइड लगा है, लेकिन यहाँ पर तो एरो जो है यानी जो तीर का निशान लगा हुआ है वो बाहर की तरफ है, ये भी बाहर की तरफ है। तो इसमें होता क्या है ना, किरचॉफ के नियम के अनुसार प्रथम रूल को जो धारा नियम भी कहते हैं इसको है, क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है किरचॉफ का जो प्रथम नियम है इसको अन्य किस नाम जानते हैं, तो इसको धारा नियम से भी जानते हैं या फिर संधि नियम भी कहते हैं, ठीक है। किरचॉफ का जो द्वितीय रूल होता है उसको वोल्टता नियम के जानते हैं, किस नियम जानते हैं, वोल्टता नियम। इसको याद रखिएगा, ये सब क्वेश्चन प्रीवियस ईयर में कई बार पूछा गया है, आप जाकर चेक कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर किरचॉफ ने फर्स्ट रूल में एक नियम बताया था कि आने वाली धारा और जाने वाली धारा दोनों एक दूसरे के बराबर होती हैं। तो यहाँ पर आने वाली धारा कौन कौन सी है, मान लीजिए धारा यहाँ कहीं से आ रही है तो एरो का निशान इधर आ गया है, ठीक है। उसी प्रकार धारा यहाँ से कहीं से आ रही है, इधर कहीं धारा आ रही है, एरो इधर का लगा हुआ है, लेकिन यहाँ पे धारा जा रही है, यहाँ पर भी धारा जा रही है, तो आने वाली और जाने वाली धाराओं को हम जोड़ लेते हैं। तो देखिए यहाँ पे हम यहाँ पे लिख रहे हैं, ये आ रही है आई धारा, प्लस कर लेते हैं, ये एक धारा चार आ रही है तो यहाँ पे चार प्लस कर लेते हैं, प्लस लिखते हैं, यहाँ पर दो आ रही है तो यहाँ पे प्लस दो लिख लेते हैं, ठीक है। और कोई धारा आ रही है, ये तीनों हो गई, अब ये दोनों जा रही हैं तो इनको हम आगे लिख लेते हैं। तो आई प्लस चार प्लस दो लिख लिया हमने, ठीक है, बराबर हम लिखेंगे यहाँ पर आई प्लस चार प्लस दो बराबर करके हम लिखते हैं पाँच और तीन, पाँच प्लस तीन। अब इसको सॉल्व कर लीजिए, आपके लिए काफ़ी ईजी हो जाएगा। हम आपको बस समझाने के लिए इतना डिटेल डिटेल में समझा रहे हैं, नहीं तो आप समझ तो जाएंगे ही। तो यहाँ पे आपका हो जाएगा आई प्लस चार दो छः बराबर पाँच तीन आठ होगा। आई प्लस छः बराबर आठ हो जाएगा। आई बराबर निकालेंगे तो आठ माइनस के छः बराबर दो हो जाएगा, यानी आई का मान कितना आया है दो ए, ए यानी एम्पियर, धारा का मात्रक जो होता है एस आई वो एम्पियर ही तो होता है। तो दो एम्पियर जो है वो इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। उम्मीद है कि आपको ये क्वेश्चन भी आ गया होगा समझ में। ये 75 नंबर क्वेश्चन था और क्लास को अब हम यहीं पे एंड करेंगे। आगे के जो आपके seventy six to hundred question है इसको हम नेक्स्ट क्लास में आपको सॉल्व करा देंगे। उम्मीद है आपको क्लास काफ़ी अच्छी लगी होगी, हर एक क्वेश्चन अच्छे समझ में आ गए होंगे। आपको गारंटी के साथ बता रहा हूँ, ये जो मैंने आपको 25 क्वेश्चन आज सॉल्व कराया है ना, इनमें से आपके कम से कम 20 जो क्वेश्चन होंगे एग्जाम में सेम टू सेम 200% गारंटी के साथ छपने वाले हैं। हाँ, वैल्यू जो है हो सकता है चेंज हो जाए, यहाँ पे चार की जगह छः दे दे, यहाँ पे तीन की जगह पर आठ दे दे, पाँच की जगह पर बारह दे दे, वैल्यू चेंज हो सकता है, लेकिन ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में हर बार आते हैं, ठीक है। तो आप इसको अच्छे से एक दूसरे दो बार रिवाइज कर लीजिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करने का प्रयास करिएगा अपने दोस्तों के साथ, क्योंकि फ्री ऑफ कॉस्ट आपको हर एक चीज़ें हम प्रोवाइड करा रहे हैं। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, थैंक यू.